हेलो प्यारे बच्चों, इस वीडियो में हम क्लास नाइन्थ, ये हमारा क्लास नाइन्थ का मैथ है, क्लास नाइन्थ, जिसमें हमारा सिक्स ए का प्रश्न टोटल हम देखेंगे। तो आइए अब हम प्रश्न देखते हैं क्या दिया है। पहला प्रश्न है हमारा कि कह रहा है, पहला प्रश्न हमारा दे दिया है कि प्रश्नावली छः में अति लघुत्तरीय प्रश्न में कि चित्र में ओ ए और ओ बी विपरीत किरणें हैं। यहाँ पर दो किरणें हैं, एक ओ ए है और दूसरा ओ बी, और कह रहा है कि ये दोनों हमारी विपरीत किरणें हैं। आगे बता रहा है कि एक हमारा ओ बी है, दूसरा ओ ए, ये दोनों विपरीत किरणें हैं। यदि y बराबर सत्तावन डिग्री हो तो x का मान ज्ञात करना है नंबर एक में। तो आइए अब हम प्रश्न संख्या एक लेते हैं, यानी वन का हमारा नंबर वन। तो यहाँ पर दे दिया है हमारा, जब विपरीत किरणें हैं तो y प्लस एक्स बराबर एक सौ अस्सी अंश होगा। रैखिक, रैखिक युग्म से, रैखिक युग्म से हमें मिल जाएगा y प्लस एक्स अंश बराबर एक सौ अस्सी अंश हो जाएगा। अब यहाँ पर एक मान उसने दिया है y बराबर है सत्तावन डिग्री, जिसमें मान रखेंगे तो सत्तावन प्लस एक्स बराबर एक सौ अस्सी हो जाएगा। सत्तावन ले जाके हम घटा देंगे तो हमें मिलेगा क्या, तो यहाँ आ जाएंगे तो y के स्थान पर सत्तावन मिला तो ये सत्तावन जाके घट जाएगा तो x बराबर एक सौ अस्सी माइनस सत्तावन डिग्री हो जाएगा। तो दस में से सात घटाएंगे तीन आएगा, और यहाँ बचा सात में से पाँच दो आएगा, बाकी एक आ जाएगा। हमारा आंसर यक्स बराबर बन जाएगा एक सौ तेईस डिग्री, और यही हमारा आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट हम ले लेते हैं इसमें नंबर टू। तो नंबर टू में क्या दिया है हमारा, कह रहा है कि यदि x बराबर पैंतालीस दशमलव पाँच, सूत्र हमारा वही है y प्लस एक्स बराबर यानी रैखिक युग्म से, और ये बराबर एक सौ अस्सी था। अब यहाँ आ जाएंगे तो हम x बराबर दे दिया है कितना, पैंतालीस दशमलव पाँच है। यहाँ मान रखेंगे तो y प्लस पैंतालीस दशमलव पाँच और ये बराबर एक सौ अस्सी अंश हो जाएगा। अब ये प्लस है माइनस हो जाएगा तो y बराबर होगा एक सौ अस्सी माइनस पैंतालीस दशमलव पाँच, दशमलव लगा के जीरो बढ़ाएंगे तो दस में से पाँच घटाएंगे हमारा पाँच मिलेगा। यहाँ नौ बचा, नौ में से पाँच घटाएंगे चार आ जाएगा, और सात में से चार घटाएंगे तीन आएगा, और फिर इसके बाद हमारा एक हो जाएगा। तो हमारा आंसर मिल जाएगा एक सौ चौंतीस दशमलव पाँच।
फिर से हम चेक कर लेते हैं, तो यहाँ नौ में से पाँच घटा दिए तो ये हमारा चार बना, यहाँ सात मिला, सात में से चार घटा दिए तो तीन मिल गया और एक बचा, तो ये हमारा आंसर बन जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न हम ले लेते हैं नंबर टू। तो नंबर टू को हम क्या करेंगे, दिया है चित्र में यदि ए ओ बी, अगर हम बात करें चित्र में ए ओ बी ये बता रहा है कि समरेखीय हैं, माने एक सीधी रेखा है ए ओ बी, तो एक्स का मान यहाँ ज्ञात करना है। यहाँ आ जाएंगे हम हल, हल में क्या मिलेगा हमें, मिल जाएगा रैखिक युग्म से, रैखिक युग्म से। तो रैखिक युग्म में क्या मिलेगा, ये और ये अंश दोनों कोण जोड़ेंगे तो ये हमारा 180 अंश हो जाएगा, यानी कोण ए ओ सी, ए ओ सी प्लस कोण B O C, B O C बराबर 180 अंश हो जाएगा। अब ए ओ सी का मान दिया है दो यक्स प्लस तीन डिग्री है। फिर आगे आ जाएंगे बी ओ सी का मान यक्स है बराबर 180 अंश हो जाएगा। अब ये बना हमारा दो यक्स प्लस तीन प्लस यक्स और ये बराबर हो गया 180। तीन ले जाके घटा देंगे और ये यक्स दो यक्स में जुड़ के तीन यक्स होगा, एक सौ अस्सी माइनस तीन हो जाएगा, प्लस था दूसरी तरफ जाएगा माइनस होगा। दस में से तीन घटाएंगे सात आएगा, यहाँ सात मिलेगा एक मिलेगा, ये था तीन यक्स, तो यक्स बराबर एक सौ सतहत्तर बटे तीन, तीन का भाग दे देंगे तो तीन पचे पंद्रह हो जाएगा, दो बचा सात उतारिए तो तीन नवा सत्ताईस डिग्री हो जाएगा और यक्स का यही मान हो जाएगा और यही हमारा आंसर बन जाएगा। तो ये रहा हमारा क्वेश्चन नंबर टू। आगे आते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री को लेते हैं। तो क्वेश्चन नंबर थ्री क्या दिया है कि चित्र में ए ओ सी, ए ओ सी तथा बी ओ सी रैखिक युग्म निरूपित करते हैं, यानी बी ओ सी दोनों एक सीधी रेखा बना रहे हैं। यदि x बराबर है y अंश बटे दो हो तो x तथा y अंश के मान हमें ज्ञात करने हैं। तो यहाँ पर भी हम आएंगे हल, हल में क्या मिलेगा, पहले हम लगाएंगे रैखिक युग्म से, रैखिक युग्म से, चूँकि ये और ये मिला के एक सीधी रेखा बन रही है। अगर हम बात करें तो यहाँ से यहाँ, यानी ये जो दिया गया है हमारा ओ से लेकर के ये और ओ से लेकर के बी, ये एक सीधी रेखा बन रही है और यहाँ पर हमारा ओ सी एक किरण है, तो दोनों कोणों को जोड़ेंगे तो हमारा 180 अंश आएगा। तो अगर हम बात करें y degree plus कलर चेंज कर लेते हैं तो हमें मिल जाएगा वाई डिग्री प्लस है हमारा एक्स डिग्री बराबर एक सौ अस्सी हो जाएगा। अब यहाँ पर दे दिया है एक्स बराबर वाई बटे दो है, यक्स अंश बराबर है वाई अंश बटे दो। अब यही मान हम रखेंगे यक्स के स्थान पर, तो वाई प्लस वाई बटे दो, क्योंकि इस यक्स के स्थान पर हम वाई बटे दो रखेंगे, बराबर एक सौ अस्सी होगा। आगे आ जाएंगे तो हमें मिलेगा क्या, कराए तिर्यक गुणा करेंगे तो दो वाई और प्लस वाई पूरे बटे दो बराबर एक सौ अस्सी अंश हो जाएगा। दोनों को जोड़ लेंगे तो तीन वाई बटे दो बराबर एक सौ अस्सी, और वाई का मान निकालेंगे तो पलटी हो जाएगा, यानी हमें मिलेगा क्या, वाई बराबर बनेगा एक सौ अस्सी, ये बनेगा दो का भाग है गुणा, तीन का गुणा है भाग, यानी दो बटे तीन पलटी हो जाएगा, तो दो बटे तीन बन जाएगा। तीन चार अट्ठारह साठ अंश आ गया, साठ दूनी एक सौ बीस आ गया। ये हमें वाई अंश का मान मिला, तो एक आंसर तो ये बन जाएगा। दूसरा एक आंसर और पूछा है यक्स का मान, तो यक्स का मान यहाँ से आएंगे, तो यक्स बराबर हमारा दिया था वाई बटे दो, और वाई का मान हमें मिला है एक सौ बीस अंश, तो एक सौ बीस बटे दो, दो से भाग दे देंगे, दो छंग बारह, तो यक्स अंश बराबर हमें मिल जाएगा साठ अंश, ये दूसरा आंसर बन जाएगा। तो हमें क्या क्या मान मिले, हम आ जाएंगे तो हमारा आंसर बना x बराबर है साठ अंश और y बराबर हमें मिला है एक सौ बीस अंश, और यही दोनों हमारे आंसर हो जाएंगे। तो स्क्रीनशॉट लेना है तो ले लीजिए। आगे हम आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर अगला ले लेते हैं फोर। तो फोर में क्या दिया है, चित्र में ए ओ सी, ए ओ सी माने ये वाला तथा B O C, B O C फिर वही दिया है, रैखिक युग्म निरूपित करते हैं। तो यक्स तथा वाई के मान ज्ञात कीजिए यदि यक्स माइनस वाई बराबर चौवालीस दिया गया है। तो यहाँ पर हम आएंगे हल, हल में हमें क्या मिलेगा, तो एक बन जाएगा रैखिक युग्म से, रैखिक युग्म से, तो रैखिक युग्म में क्या मिलेगा, कोण ए ओ सी, कोण ए ओ सी प्लस कोण बी ओ सी, कोण बी ओ सी बराबर एक सौ अस्सी अंश हो जाएगा। ए ओ सी का मान वाई अंश है और बी ओ सी का मान यक्स अंश है, बराबर एक सौ अस्सी। समीकरण नंबर इसको हम एक बना लेंगे। एक समीकरण उसने दिया है एक्स और माइनस एक्स माइनस वाई बराबर है चौवालीस डिग्री। ये समीकरण नंबर इसको हम दो बना लेते हैं और ये हमारा दिया है, ये हमारे प्रश्न में दिया है। अब दोनों समीकरणों को यदि हम जोड़ते हैं तो एक प्लस वाई एक माइनस वाई से कैंसिल हो जाएगा, यक्स और यक्स मिलकर के दो यक्स आ जाएंगे और यहाँ आ जाएंगे तो चार मिलेगा, आठ चार बारह की दो हासिल एक, एक एक दो हो जाएगा।
यानी हमने क्या किया, यहाँ पर जोड़ दिया है तो लिख देंगे जोड़ने पर। आगे आ जाएंगे तो दो का भाग दे देंगे तो यक्स बराबर दो सौ चौबीस बटे दो होगा, तो दो इक्का दो, दो इक्का दो और दो दूनी चार अंश आ जाएगा। यानी हमारा आंसर मिला एक सौ बारह डिग्री। ये मान हमें यक्स का मिला और यहाँ पर हमें यक्स और वाई दोनों मान पूछा है, तो आते हैं हम दूसरा मान वाई का भी निकाल लेते हैं। तो हमारे पास एक समीकरण है x प्लस वाई बराबर एक सौ अस्सी, समीकरण नंबर एक, तो लिख देंगे समीकरण एक से। तो समीकरण एक हमारा क्या था, x प्लस वाई बराबर था एक सौ अस्सी डिग्री। हमें यक्स का मान एक सौ बारह मिला है, तो एक सौ बारह प्लस वाई बराबर एक सौ अस्सी बन जाएगा। अब y बराबर हम निकालेंगे तो ये जोड़ है, इधर जाएगा घट जाएगा, तो एक सौ अस्सी माइनस एक सौ बारह हो जाएगा। तो दस में से दो घटाएंगे आठ, क्योंकि उधार लेंगे, सात में से एक घटाएंगे छः आएगा, एक एक कैंसिल हो जाएगा। तो हमें आंसर क्या मिला, x बराबर हमने पाया था एक सौ बारह डिग्री और y बराबर हमने यहाँ पाया अड़सठ डिग्री, और यही हमारा आंसर बन जाएगा। स्क्रीनशॉट लेना है तो आप ले सकते हैं। आगे हम आ जाएंगे क्वेश्चन नंबर फोर के बाद क्वेश्चन नंबर हम फाइव नेक्स्ट ले लेते हैं। तो दिया क्या है, चित्र में किरण ओसी, यानी ये किरण हमारी जो ओसी है इसकी बात कर रहा है, ए बी पर इस प्रकार खड़ी है कि कोण ए ओ सी, यानी कोण ए ओ बी यानी सी ओ बी, माने इस साइड का कोण, एक कोण ये और एक कोण ये बात कर रहा है। तो कह रहा है तो दर्शाइए कि कोण ए ओ सी बराबर नब्बे अंश है। तो आइए हम देखते हैं, यहाँ आ जाएंगे, हमें मिलेगा हल। हल में क्या मिल जाएगा कि कह रहा है कि ये दोनों कोण आपस में बराबर हैं, तो पहले हम आएंगे रैखिक युग्म से, रैखिक युग्म से, तो रैखिक युग्म में कोण ए ओ सी यानी A O C plus B O C या सी ओ बी, ये दोनों मिला के एक सौ अस्सी यानी कोण सी ओ बी और ये बराबर हमें मिल गए एक सौ अस्सी अंश। अब हमारा ये दोनों कोण बराबर हैं, हमें ए ओ सी लाना है तो हम सी ओ बी को ए ओ सी लिख देंगे, तो यानी कोण ए ओ सी और सी ओ बी को भी कोण ए ओ सी, क्योंकि यहाँ दिया गया है सी ओ बी के स्थान पर ए ओ सी लिखा जा सकता है। ये बराबर एक सौ अस्सी लिखना है तो यहाँ लिख देंगे कि चूँकि कोण ए ओ सी बराबर है कोण सी ओ बी, सी ओ बी से, अब ये कोण ए ओ सी ए ओ सी मिलके दो कोण ए ओ सी बन जाएगा और ये बराबर एक सौ अस्सी अंश हो गया। अब दो का गुणा है भाग बन जाएगा, कोण ए ओ सी बराबर होगा एक सौ अस्सी बटे दो, दो का भाग दे देंगे नब्बे अंश आएगा और यही हमारा आंसर बन जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर आगे हम फाइव के बाद सिक्स ले लेते हैं। तो प्रश्न संख्या हमारा सिक्स क्या है कि चित्र में यदि यक्स अंश बराबर है चार वाई अंश बटे पाँच हो तो एक्स का मान ज्ञात कीजिए। यहाँ पर आ जाएंगे हमारा फिर फिगर दिया है हमारा एक ओ ए दूसरा ओ बी है और एक किरण हमारी ओ सी है। अब ये कह रहा है कि ये दोनों रैखिक युग्म बना रहे हैं, तो यहाँ हम आ जाएंगे हल। हल में क्या मिलेगा, पहला बन जाएगा हमारा रैखिक युग्म से, रैखिक युग्म से। तो रैखिक युग्म में क्या मिलेगा कि कोण ए ओ सी, कोण ए ओ सी प्लस कोण दूसरा कोण हमारा B O C, B O C बराबर एक सौ अस्सी अंश हो जाएगा। अब ए ओ सी का मान वाई है तो यहाँ वाई रखेंगे और बी ओ सी का मान यहाँ से एक्स रख देंगे और ये बराबर हमें मिला है एक सौ अस्सी डिग्री। अब यहाँ देखेंगे हमारा चूंकि यक्स बराबर दिया है चार बटे पाँच वाई अंश, अब इस यक्स के स्थान पर तो वाई ऐसे ही रहेगा और यक्स के स्थान पर लिखेंगे चार बटे पाँच वाई बराबर एक सौ अस्सी अंश हो जाएगा। नेक्स्ट हम आ जाएंगे यहाँ पर यक्स का मान निकालना है तो पहले यहाँ से हम मान निकालेंगे किसका, सबसे पहला काम होगा यहाँ पर हमारा, इसको समीकरण नंबर एक बना लेंगे और आगे चलेंगे तो चार एक सारी पाँच का गुणा करेंगे तो पाँच वाई और प्लस चार वाई आगे दिया गया है और पूरे एक बटे पाँच बराबर है एक सौ अस्सी अंश। अब नेक्स्ट आएंगे तो हमें मिलेगा क्या, तो हमें मिल जाएगा यहाँ इधर आ जाते हैं, इसके बाद हम ले लेते हैं इसके आगे तो हमें क्या मिल रहा है चार और पाँच मिला के नौ वाई और बटे हमारा पाँच रहेगा और ये बराबर हमें मिल जाएगा एक सौ अस्सी अंश। अब वाई बराबर निकालेंगे तो ये नौ बटा पाँच हमारा पलटी मारेगा और पलटी मार करके हमारा ये बन जाएगा वाई बराबर, तो वाई बराबर क्या मिला एक सौ अस्सी और गुणे हो गया पाँच ऊपर नौ नीचे, तो नौ दूनी अठारह बीस आ गया, बीस पंजे सौ डिग्री आ गया। ये तो वाई का मान मिला, लेकिन मान हमें ज्ञात करना है यहाँ यक्स का, तो हमें एक समीकरण मिला है एक, आगे लिख देंगे समीकरण एक से, तो समीकरण एक क्या है हमारा, यक्स बराबर है चार बटे पाँच वाई, तो मिल जाएगा चार बटे पाँच और वाई का मान मिला है सौ, तो पाँच दूनी दस बीस, बीस चौक अस्सी अंश बन जाएगा। तो हमें आंसर में क्या मिलेगा, यक्स बराबर हो जाएगा बीस चौक अस्सी डिग्री और यही हमारा आंसर बन जाएगा। तो ये रहा हमारा प्रश्न संख्या नेक्स्ट अगला। अब आगे हम ले लेते हैं, यहाँ पर देखेंगे तो हमें मिल जाएगा नेक्स्ट प्रश्न ए एन एस में हमारा। आगे हम नेक्स्ट देखते हैं प्रश्न संख्या सात नंबर। करा चित्र में यदि ओपी और ओक्यू विपरीत किरणें हैं, एक ओपी है दूसरा ओक्यू है, तो यहाँ पर हमें मिला एक किरण हमारा ओपी और दूसरा ओक्यू है। एक किरण ओपी अगर हम आएंगे तो यहाँ मिल जाएगा हमें ओ से लेकर पी तक और दूसरा ओ से लेकर क्यू तक। ये करा विपरीत किरणें हैं, तो यक्स का मान यहाँ ज्ञात करना है। तो हम आ जाएंगे हल, हल में क्या मिलेगा, रैखिक युग्म से, रैखिक रैखिक युग्म। तो रैखिक युग्म में क्या मिला कि ये सभी कोण अगर आपस में जोड़ देंगे, जितने कोण बने हुए हैं तो 180 अंश आ जाएगा। यानी कोण P O T, P O T plus कोण T O R, T O R plus R O S, कोण है R O S plus S O Q, S O Q और एक सीधी रेखा बना रहे हैं, इसलिए 180 अंश हो जाएगा। अब पी ओ टी का मान यहाँ दिया है पाँच एक्स बटे अट्ठारह है, तो पाँच एक्स बटे अट्ठारह अंश, दूसरा है दो एक्स बटे नौ है, तीसरा है हमारा एक्स बटे तीन है और चौथा है हमारा एक्स बटे छः बराबर एक सौ अस्सी अंश है। अब इस अट्ठारह नौ तीन और छः का अगर हम एलसीएम निकालेंगे तो अट्ठारह आ जाएगा। अट्ठारह का भाग देंगे एक बार जाएगा, एक का गुणा करेंगे तो पाँच एक्स प्लस नौ दूनी अठारह दो बार गया, दो का गुणा ऊपर करेंगे दो दूनी चार एक्स प्लस तीन का भाग देंगे तीन छः का अठारह छः आया, छः का गुणा एक्स में करेंगे छः एक्स, छः तिरिक अठारह तीन बार गया, तीन का गुणा करेंगे तो तीन एक्स बराबर हो गया एक सौ अस्सी अंश। तो अब हम जोड़ेंगे ऊपर तो पाँच चार नौ, नौ छः पंद्रह, तीन अट्ठारह मिल गया, अट्ठारह एक्स बटे अठारह हो गया और ये बराबर हमें मिला एक सौ अस्सी अंश, क्योंकि छः तीन नौ, चार तेरह, पाँच अट्ठारह, अठारह से अठारह कैंसिल हो गया तो हमारा आंसर जो मिला वो यक्स बराबर हमें मिल जाएगा यहाँ पर एक्स का मान मिला कितना, एक सौ अस्सी अंश आया और यही हमारा आंसर बन जाएगा। तो ये हमारा प्रश्न संख्या सात था। तो नेक्स्ट हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर सात के बाद आठ को। तो आठ क्या दिया है हमारा कि चित्र में ओ ए तथा ओ बी विपरीत किरणें हैं, यदि यक्स अनुपाते वाई बराबर दो अनुपाते तीन है तो यक्स तथा वाई के मान ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पर भी हम आएंगे तो लिखेंगे यहाँ हल। तो हल में हमें क्या मिलेगा, तो, तो हम ले लेंगे यहाँ पर मिल जाएगा हमारा कि हल। तो यहाँ पर दे दिया है हमारा चित्र में ओ ए और ओ बी विपरीत किरणें हैं। करा यदि यक्स अनुपाते वाई बराबर दो अनुपाते तीन तो यक्स तथा वाई के मान ज्ञात करने हैं। तो यहाँ पर भी हम आएंगे हल। हल में क्या मिलेगा, रैखिक युग्म, रैखिक युग्म से। तो रैखिक युग्म में माने एक सीधी रेखा बन रही है, तो कोण ए ओ सी, ए ओ सी प्लस कोण B O C, B O C एक सीधी रेखा बना रहे हैं, इसलिए एक सौ अस्सी अंश आ जाएगा। अब ए ओ सी का मान वाई है और बी ओ सी का मान यक्स है, बराबर एक सौ अस्सी हो जाएगा। एक समीकरण ये हम बना लेंगे एक। आगे आ जाएंगे तो यहाँ दिया गया है कि चूँकि ये दिया गया है हमारा कि यक्स अनुपाते वाई बराबर है दो अनुपाते तीन, यानी यक्स बटे वाई बराबर है दो बटे तीन, तो हम यक्स बराबर ऊपर वाला मान ले लेंगे तो दो के लेंगे और वाई बराबर नीचे वाला मान ले लेंगे तो तीन के बन जाएगा। अब हमें क्या करना है, इन दोनों मानों को समीकरण एक में रखना है। तो इसके आगे आएंगे तो हम लिखेंगे क्या, समीकरण एक से, तो हमें मिल जाएगा समीकरण एक है y प्लस यक्स बराबर एक सौ अस्सी अंश है, तो y का मान तीन के और यक्स का मान दो के मिला और ये बराबर एक सौ अस्सी जोड़ेंगे तीन दो पाँच के बराबर एक सौ अस्सी अंश हो जाएगा। के बराबर पाँच का भाग दे देंगे। अगर हम बात करें यहाँ तो के का मान निकालने के लिए तो के का मान हमें मिल जाएगा यहाँ से तो के बराबर होगा एक सौ अस्सी, पाँच का गुणा है ये भाग हो जाएगा तो पाँच, तो पाँच से हम भाग दे देंगे, पाँच तिहाई पंद्रह, तीन अट्ठारह, पाँच छः तीस अंश आ जाएगा। अब हम यक्स और वाई के मान निकालने हैं तो यक्स का मान दो के है, इसलिए x बराबर दो के तो बराबर दो गुणे के का मान छत्तीस, तो छत्तीस दूना हमारा बहत्तर डिग्री बन जाएगा, एक आंसर ये बनेगा। दूसरा अगर y का मान ले लेंगे तो तीन के है, y बराबर तीन के तो तीन गुणे छत्तीस, तो तीन चार अट्ठारह, तीन त्रिका नौ एक दस, तो हमारा एक सौ आठ डिग्री ये y का मान मिल जाएगा। तो हमारा आंसर क्या बना, मिल गया x बराबर बहत्तर और y बराबर हमें मिल गया एक सौ आठ डिग्री, और यही हमारा आंसर हो जाएगा। तो ये रहा हमारा प्रश्न संख्या आठ। नेक्स्ट हम आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर नौ को ले लेते हैं। तो नौ में क्या दिया है कि चित्र में OE किरण ए ओ बी की समद्विभाजक है। जो OE है वह ए ओ बी की समद्विभाजक लाइन है, यानी हमारी जो किरण है यानी ये कोण ए ओ बी का समद्विभाजक हमारा ओ ई है, अर्थात ये दोनों कोण आपस में बराबर हैं। तो आगे क्या कहा, ओ एफ तथा ओ ई की, यानी जो ओ एफ है और ओ ई है ये दोनों कह रहा है कि विपरीत किरणें हैं, यहाँ ई है और यहाँ एफ, अगर विपरीत है तो पूरा मिला के एक सौ अस्सी अंश हो जाएगा। फिर आगे दिया है सिद्ध कीजिए कि कोण F O B, F O B यानी ऊपर वाला कोण और एफ ओ ए यानी नीचे वाला कोण, ये कह रहा है आपको बराबर दिखाना है। तो हम आ जाएंगे यहाँ हल, हल में क्या मिलेगा, चूँकि ये समद्विभाजक है इसलिए दोनों कोण आपस में बराबर होंगे। हल में हमें मिलेगा कि चूँकि, चूँकि ओ ई कोण ए ओ बी का समद्विभाजक है, समद्विभाजक, समद्विभाजक है। अगर समद्विभाजक है तो इसका मतलब है इसलिए कोण ए ओ ई, ए ओ ई बराबर हो जाएगा कोण B O E, B O E.
अब अगर हम बात करेंगे तो ये ऊपर वाला दोनों कोण और नीचे वाला दोनों कोण आपस में हैं कि रैखिक रैखिक युग्म से एफ ओ बी कोण F O O E B O E बराबर एक सौ अस्सी अंश हो जाए। इसी प्रकार नीचे भी हमारा रैखिक युग्म बनेगा। इसी ओ ए कोण F O A O E कोण ए बना रहा है तो एक सौ अस्सी अंश तीन बन जाएगा। समीकरण एक, दो व तीन, इसी समीकरण दो व तीन से दोनों के राइट एक सौ एक सौ के समीकरण दो व तीन से हमें मिल जाएगा। कि कोण एफ ओ बी प्लस कोण बी ओ ई बराबर, चूँकि दोनों 180 है तो लेफ्ट वाला बराबर होगा एफ ओ ए और प्लस कोण ए ओ ई, ये दोनों आपस आपस में बराबर हो गए। अब हमने पाया ए ओ ई बराबर बी ओ ई होता है, तो हम ए ओ ई के स्थान पर बी ओ ई या बी ओ ई के स्थान पर ए ओ ई लिख सकते हैं। तो F O B plus B O E के स्थान पर ए ओ ई लिखा जा सकता है। ए ओ ई बराबर हो गया एफ ओ ए प्लस कोण ए ओ ई। ये मान हमने कहाँ से रखा तो लिख देंगे समीकरण एक से, यानी हमारे समीकरण एक में है कि बी ओ ई के स्थान पर ए ओ ई लिख सकते हैं, तो बी ओ ई के स्थान पर हमने ए ओ ई लिख दिया। ये प्लस है दूसरी तरफ जाएगा तो माइनस होगा, दोनों सेम है कट जाएंगे, इसलिए कोण बना एफ ओ बी बराबर कोण एफ ओ ए, और यही हमें सिद्ध करना था। तो यही हमें सिद्ध करना था, तो आगे हम लिख देंगे यही सिद्ध करना था, यही सिद्ध करना था।
तो इस तरह से हमारा ये था क्वेश्चन नंबर नाइन। आगे हम ले लेते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन के बाद टेन को। तो स्क्रीनशॉट लेना है, ले सकते हैं। आगे आ जाएंगे क्वेश्चन नंबर हमारा टेन। क्या दिया है कि चित्र में ए ओ सी कोण ए ओ सी यानी नीचे का, और दूसरा एक कोण दे दिया है हमारा ए ओ सी, ये कोण, और फिर कह रहा है कोण ए ओ बी, ए ओ बी यानी ये ऊपर का कोण, कह रहा है में प्रत्येक समकोण है। तो सिद्ध कीजिए कि कोण यानी बी ओ सी एक रेखा है, ये है हमारी रेखा, कह रहा है कोण बी ओ सी एक सीधी रेखा है। तो यदि सीधी रेखा होगी तो दोनों मिला के एक सौ अस्सी अंश बन जाएगा, क्योंकि रैखिक युग्म में अगर एक सौ अस्सी बनता है तो एक सीधी रेखा बन जाएगी। तो हल में हमें क्या मिलेगा, आ जाएंगे हल, और हल में मिल जाएगा, ये कह रहा है कि कोण ए ओ सी और कोण ए ओ बी कह रहा है प्रत्येक समकोण, समकोण का मतलब नब्बे अंश है, ये दिया गया है, यानी हम लिख देंगे यहाँ दिया है। अब आगे आएंगे, सीधी रेखा के लिए दोनों जोड़ेंगे एक सौ अस्सी आना चाहिए। तो हम आ जाएंगे कोण बी ओ सी को दो भाग में तोड़ेंगे, बी ओ सी को तो बी ओ ए, कोण बी ओ ए प्लस कोण ओ यानी ए ओ सी, ए ओ सी। अब इसको हम हल करेंगे तो B O A, B O A नब्बे अंश है, फिर हमारा ए ओ सी ये भी नब्बे अंश है, तो दोनों नब्बे नब्बे हैं, दोनों जुड़ जाएंगे, एक सौ अस्सी अंश आ गया। यानी कोण बी ओ ए प्लस कोण ए ओ सी ये बराबर एक सौ अस्सी अंश आ गया, इसलिए रैखिक युग्म बना, इसलिए रैखिक युग्म से, और जो रैखिक युग्म बना क्या बना कि बी ओ सी एक सीधी रेखा है, रैखिक युग्म से बी ओ सी एक रेखा है, रेखा है, और यही हमें सिद्ध करना था। तो आगे हम लिख देंगे यही सिद्ध करना था। तो ये था हमारा प्रश्न संख्या दस। अब आगे आ जाते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर दस के बाद ग्यारह को ले लेते हैं। तो ग्यारह में क्या दिया है कि कह रहा है O A, O B, O C, O D, O E किरणों का एक ही सीमांत बिंदु, ये कह रहा है ओ है। तो सिद्ध कीजिए कि कोण A O B, B O C, C O D, D O E, E O A बराबर तीन सौ साठ डिग्री है। तो यहाँ पर हमने क्या किया हल, और हल में हम एक पहले बिंदु बनाएंगे। बिंदु हमारा ये ओ है और यहीं से हमारा ओ ए बना, फिर कहीं ओ बी बना, ओ बी, नेक्स्ट आएंगे तो ओ सी बना, आगे ओ ई बना, और कौन सा बिंदु है यानी O A, O B, O C, O D. यहाँ हमारा सी के बाद डी है, डी के बाद एक और बिंदु ओ ई बन गया, और ये कह रहा है बिंदु ओ है बीच वाला। अब हमें सिद्ध करना है कि ये मिला करके 360 अंश का कोण बना हुआ है। तो यहाँ हम आ जाएंगे, चूँकि मिला के पूरा एक वृत्त बना हुआ है तो इसलिए 360 अंश का कोण होगा। तो यहाँ हम आ जाएंगे कि कोण ए ओ बी, ए ओ बी यानी ए ओ बी इस कोण की बात कर रहा है, प्लस कोण बी ओ सी, फिर आगे आ जाएंगे प्लस कोण सी ओ डी, फिर प्लस कोण D O E, D O E, आगे है प्लस कोण ई ओ ए। और अगर हम बात करें ये कोण प्लस ये कोण प्लस ये प्लस ये मिला के एक वृत्त बना, इसलिए ये बराबर हो जाएगा 360 अंश। ये कहाँ से आया? क्योंकि एक वृत्त में 360 अंश का कोण बनता है, यानी एक वृत्त, एक यहाँ लिख सकते हैं एक वृत्त के कोण से, तो एक पूरे वृत्त के कोण में 360 अंश का कोण बनता है, इसलिए हमारा ये 360 अंश हो जाएगा। नेक्स्ट ले लेते हैं क्वेश्चन नंबर 11 के बाद अगला है 12 नंबर। चित्र में रेखा ए बी, ए बी एक रेखा है और ओ सी इस प्रकार है कि कोण सी ओ बी, सी ओ बी और दूसरा कोण सी ओ ए, सी ओ ए चार पाँच हो यानी अनुपात, तो दर्शाइए कि। आगे आ जाएंगे तो हमें ये नीचे वाला सिद्ध करना है, तो इसके लिए हम आ जाएंगे हल। हल में हमें क्या मिलेगा, रैखिक युग्म है तो दोनों मिला के 180 अंश बन जाएगा। तो यहाँ हम आ जाएंगे कि कोण सी ओ बी और अनुपाते है कोण सी ओ ए बराबर है चार अनुपाते पाँच, तो इसलिए कोण सी ओ बी बराबर हम पहला मान चार के ले लेंगे और कोण सी ओ ए बराबर दूसरा मान हम पाँच के ले लेंगे। अब अगर हम बात करें कि ए ओ सी का मान, तो ए ओ सी माने इसी में रखेंगे और इसको लाएंगे ए ओ बी, ए ओ बी। तो अगर हम ले लें दोनों कोणों को जोड़ेंगे कोण ए ओ बी यानी मिल जाएगा कि कोण ए ओ सी माइनस कोण बी ओ सी, तो ए ओ सी का मान हमें मिला है पाँच के और दूसरा है हमारा बी ओ सी का मान मिला है चार के, और घटा देंगे तो हमें मिल जाएगा पाँच में से चार घटाएंगे एक के बन जाएगा। यानी हमारा जो दिया गया है उसका लेफ्ट हैंड साइड एक के आ गया। अब अगर बात करें कि दोनों हम जोड़ते हैं कोण तो रैखिक युग्म से, यानी रैखिक युग्म से, युग्म से हमें क्या मिल जाएगा, दोनों कोण अगर हम जोड़ लेते हैं तो कोण ए ओ सी, ए ओ सी प्लस कोण बी ओ सी, बी ओ सी ये बराबर एक सौ अस्सी अंश बन जाएगा। और हमने पाया है ए ओ सी का मान पाँच के और प्लस इसका मान हम पाए हैं चार के, और ये बराबर एक सौ अस्सी होगा, पाँच चार नौ के बन जाएगा और एक सौ अस्सी अंश बन जाएगा। के बराबर निकालेंगे तो नौ का भाग दे देंगे, एक सौ अस्सी बटे नौ, और नौ से अगर हम भाग देंगे तो नौ दूनी अट्ठारह यानी बीस डिग्री आ गया। अब अगर हम बात करें तो यहाँ पर जो मान दिया हुआ है, अब राइट हैंड साइड उतार लेंगे तो यहाँ पर वन के जो आया है अब वही मान यहाँ हमें लेना है, आना चाहिए। तो लेफ्ट हमारा ये बन गया, इसको हम लिख देंगे लेफ्ट हैंड साइड, तो मिल गया है वन के। अब राइट हैंड साइड निकालेंगे तो राइट हैंड साइड यानी के का मान मिला है, तो राइट हैंड साइड में मिला वन बटा नौ मानी एक बटा नौ कोण ए ओ बी, तो एक बटा नौ मिला और कोण ए ओ बी का मान पूरा एक सीधी रेखा है तो एक सौ अस्सी अंश आ गया, तो नौ दूनी अट्ठारह बीस अंश आया, तो ये बीस अंश मिल गया। तो हमें क्या मिला, राइट का मान बीस मिला और यहाँ के मिला है और के का मान हम पाए हैं बीस अंश, तो इसको भी हम बीस अंश लिख सकते हैं। तो इसको हम बना लेंगे समीकरण एक, इसको दो, तो हमें समीकरण एक व दो से, समीकरण एक व दो से लेफ्ट हैंड साइड, तो लेफ्ट हैंड साइड का मान के मिला था, के बराबर बीस आया और राइट हैंड साइड का मान भी बीस मिला, इसलिए लेफ्ट हैंड साइड बराबर बन जाएगा राइट हैंड साइड, और यही हमें सिद्ध करना था। तो ये रहा हमारा प्रश्न संख्या बारह। आगे हम आ जाते हैं प्रश्न संख्या तेरह।